Hello guys, recipes of Komal में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ चने दाल की पकौड़ी की सब्ज़ी। एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखें, ये काफ़ी टेस्टी लगती है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मेरे वीडियो के नीचे दिए गए Subscribe बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे और इसी तरीके की वीडियो में लेके आती रहूँ। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो ये मैंने 200 ग्राम के करीब चना दाल ले लिया, इसे मैंने 4 से 5 घंटे के लिए फुला लिया था। अब इसका हमें एक दरदरा पेस्ट तैयार करना है। तो ये देखिए हमने जार ले लिया है। अब इसमें हम अपने सारे चने दाल डाल देंगे। और अगर जो चैनल पे आप नए हैं तो मुझे Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें, एक Subscribe ज़रूर कर दें। तो गाइस वीडियो अगर जो देख रहे हैं तो Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए इसका अब हम एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो इसको मैंने अच्छे से पेस्ट तैयार कर लिया है, तो मैं आपको दिखा दे रही हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके का मैंने इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। इसको मैंने हल्का सा दरदरा ही रखा है। तो इसको मैंने कटोरे में रख लिया है। अब इसे हम साइड में रख लेते हैं और मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो दो मैंने मीडियम साइज़ के प्याज को दो टुकड़ों में कट कर लिया है और 4 हरी मिर्च और 2 इंच अदरक का टुकड़ा और 10 से 15 लहसुन की कलियाँ और इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच के करीब साबुत जीरा और काली मिर्च और हल्का सा हम पानी ऐड करेंगे करीब 2 से 3 छोटे चम्मच के करीब और इसका हमें अच्छे से पेस्ट तैयार कर लेना है। तो देखिए हमने अच्छे से इसका पेस्ट तैयार कर लिया है, तो आप देख सकते हैं। तो इसे अब हम साइड में रख लेते हैं और जो हमने बैटर तैयार किया था उसमें मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, ये देखिए। और इसमें अब हम ऐड कर देंगे 2 से 3 हरी मिर्च, इसको मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था। और इसमें 1.5 से 2 छोटा चम्मच के करीब मैं मसाले का पेस्ट इस्तेमाल कर रही हूँ। और इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और एक छोटा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच के करीब लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इन सबको अच्छे से हमें मिला लेना है। तो देखिए हमने इसे अच्छे से मिला लिया है। तो चलिए इसके अब हमें पकौड़े बना लेने हैं। तो इसे अब हम साइड में रख लेते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और एक Subscribe ज़रूर कर दें। तो मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया था और उसमें मैं डाल रही हूँ 5 से 6 बड़ा चम्मच के करीब सोयाबीन ऑयल। आप इसके जगह रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तेल हमारी अच्छे से गर्म होने लगी है। तो इसमें अब हम छोटे-छोटे इस तरीके से पकौड़े बनाकर डाल देंगे।
और फ्लेम को मीडियम ही रखें जिससे ये जले ना, अच्छे से गोल्डन फ्राई हो जाए। तो देखिए दो मिनट के लिए इसी तरीके से इसे गोल्डन फ्राई होने तक इसे पकने दें। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया, मैं आपको इसे दिखा देती हूँ। ये देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी लग रहा है ना। तो इस तरीके के पकौड़े भी आप बनाकर इसे खा सकते हैं, ये काफ़ी टेस्टी लगती है। तो ये देखिए हमारे पकौड़े बनकर रेडी हो चुके हैं। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं और देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आ गया है ना। तो इसे मैंने निकाल लिया है और इसी तरीके से मैंने बाकी भी पकौड़े तैयार कर लिया है। तो चलिए अब इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे तीन से चार बड़ा चम्मच के करीब सरसों का तेल और सरसों के तेल को हल्का गर्म होने देंगे। तो देखिए सरसों का तेल गर्म होने लगा है। तो इसमें डाल देंगे एक तेज पत्ता, एक पिंच हींग। इन दोनों को हमने अच्छे से मिला लिया है और जो हमने मसाले का पेस्ट तैयार किया था अब उसे हमने डाल दिया है और मसाले को अच्छे से भून लें इसी तरीके से। अब दो मिनट के लिए मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे और इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। ध्यान रखिए नमक हमने पहले भी ऐड किया था। और एक छोटा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, एक से डेढ़ छोटा चम्मच के करीब लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इन सबको मैंने अच्छे से मिला लिया है। दो मिनट के लिए अब ढककर इसी तरीके से पकने दें। तो देखिए कितना अच्छा कलर आ गया, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देख सकते हैं। और इसे अच्छे से हम एक बार और इसी तरीके से छोलनी की मदद से चला लेंगे और इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच के करीब मीट मसाला। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सब्जी का, तो आप ज़रूर ऐड करें। तो इसे भी मैंने अच्छे से मिला लिया है और दो मिनट के लिए फिर से इसे ढककर अच्छे से हम पका लेंगे। तो चलिए अब इसका हम ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है ना। तो बस हमारा मसाला बनकर रेडी हो चुका है। तो इसमें अब हम ऐड कर देंगे फ्रेश धनिया पत्ती। तो इसे भी मैंने मसाले में डाल दिया है। मैं अभी मसाले में ऐड कर दे रही हूँ और इसे अच्छे से मैंने मिला लिया है। और इसमें अब हम ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच के करीब गरम मसाला। इसे भी मैंने अभी ऐड कर दिया है, जिससे बाद में हमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत ना पड़े। तो आधा छोटा ग्लास के करीब मैंने पानी लिया है। आप पानी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको ग्रेवी चाहिए उसी हिसाब से आप ऐड कर लें। तो अब हमारी ग्रेवी में उबाल आने लगा है। तो अब इसमें अब हम ऐड कर देंगे अपने पकौड़े, जो हमने चने दाल के पकौड़े बनाकर रेडी किया था। तो इसी तरीके से दो मिनट के लिए पकने दें और इसका अब हम ढक्कन लगाकर दो मिनट के लिए इसी तरीके से पकने देंगे। तो चलिए अब हम ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है ना। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि इसकी रेसिपी आपको कैसी लगी। ये काफ़ी टेस्टी लगती है, आप इसे रोटी चावल किसी के भी साथ खाकर देख सकते हैं।
और इसे बारिश और ठंड के मौसम में बनाकर ज़रूर देखें, ये काफ़ी टेस्टी लगती है। तो एक Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।